मैक्सिमम लोग जो अपनी WordPress की थीम सिलेक्ट करते हैं वो जाते हैं गूगल पे, टाइप करते हैं best themes for restaurant, best themes for clothing store. आज के टाइम पे 2024 पे ये तरीका काम नहीं करेगा अगर आपको सही में बेस्ट थीम चाहिए अपने WordPress website के लिए। हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं WordPress में पिछले आठ साल से हूँ। बहुत सारी थीम्स मैंने यूज़ करी है, बहुत सारी गलतियाँ करी है। उन सारे एक्सपीरियंस और गलती के बेसिस पर आज मैं आपको बताऊंगा कि फ्री में कौन सी सबसे अच्छी थीम है, प्रीमियम में कौन सी अच्छी है, ई कॉमर्स के लिए कौन सी अच्छी है, लर्निंग के लिए, ऑनलाइन कोर्स क्रिएशन के लिए, जितनी भी डिफरेंट कैटेगरीज है उसके लिए यहाँ पे कुछ गिन चुन के तीन चार थीम्स है जो ये सारी कैटेगरीज आपकी सर्व कर सकती है। उन चार थीम्स के बारे में आज मैं बात करने वाला हूँ। इससे पहले मैं आगे बढ़ूँ, आपको ये पता होना चाहिए कि अच्छी थीम को यहाँ पे चूज़ कैसे करते हैं और मैं कौन से फैक्टर्स को यहाँ पे देख रहा हूँ। सबसे पहला और मेजर इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है अपडेट्स। देखो, WordPress ना रेगुलरली अपडेट होता रहता है, छः महीने में, तीन महीने में उसकी कोई ना कोई अपडेट आती रहती है। प्लगइन्स बहुत सारे होते हैं, उन प्लगइन्स की अपडेट आती है। फॉर एग्जांपल वू कॉमर्स, उसकी अपडेट आ रही है। तो उन सारी अपडेट्स के हिसाब से थीम्स को भी अपने आप को ऑप्टिमाइज़ करना पड़ता है, अपने आप को अपडेटेड रखना पड़ता है। तो अगर कोई थीम है जिसके दो महीने में कुछ भी अपडेट्स नहीं हो रहे हैं, that's the theme you should avoid. Second है सपोर्ट। थीम डेवलपर्स का सपोर्ट कैसा है, उनकी टीम का सपोर्ट कैसा है, आपके लिए आप ईमेल करते हो क्या कुछ रिप्लाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है, that is there. And community support कैसा है, that is very important. That actually separates a great theme from a good theme. अगर उनका कम्युनिटी सपोर्ट है, अगर बहुत सारे यूजर्स कम्युनिटी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं तो दैट इज़ रियली ग्रेट. और फोरम्स है उनके, फोरम्स पे सारे हाउ टू गाइड्स वगैरह और सारे ट्रबल शूटिंग वगैरह है कि नहीं, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तीसरा मेजर इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है स्पीड का। आपकी website कितनी जल्दी लोड हो रही है, कितना उस पर क्लीन कोड लिखा हुआ है, क्या कुछ एरर्स या बग्स तो नहीं आ रहे हैं, कितने अच्छे से गूगल उसको क्रॉल कर पा रहा है, एसईओ ऑप्टिमाइज है कि नहीं है, ये सारे फैक्टर्स आपको देखने पड़ेंगे। स्पीड में यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट फैक्टर रहता है, वो रहता है आपकी होस्टिंग का। इसीलिए आज का वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, लेकिन एक ऐसा टूल बनाया हम लोगों ने जो आपके काफ़ी काम में आने वाला है, which is this tool, web hosting comparison tool. यहाँ पर आपको कोई भी होस्टिंग चाहिए आप एक बार जाके देख सकते हो, जैसे क्लाउडवेज वर्सेस होस्टिंगर, यहाँ पे जाके आप लोग अपनी होस्टिंग सेलेक्ट कर लो कि जैसे मानते हैं किडस्टा, इन तीनों में कौन सी होस्टिंग अच्छी है, किसकी स्पीड यहाँ पर अच्छी मिल रही थी, फास्टेस्ट स्पीड किसकी थी, अप टाइम यहाँ पे किसका ज़्यादा अच्छा है और कब यूज़ करना है, अगर आपको डिटेल्ड रिव्यू चाहिए वो भी इसका यहाँ पे मिल जाएगा। तो ये टूल आपको एक ईजी टू डाइजेस्ट इन्फॉर्मेशन दे देगा, जिससे आप लोग क्विकली अपनी चॉइस ले सकते हो। और अगर आपको डिटेल में भी जाना है तो उसके भी ऑप्शन है। जितने भी मैंने होस्टिंग रिव्यूज़ करे पिछले चार पाँच सालों में, ये उसका पूरा डेटाबेस है, ये आपको सिंपली इस टूल में मिल जाएगा, जाके चेकआउट कर सकते हो। इसके बाद आपको जो डिसाइड करना है वो आपका पेज बिल्डर। पेज बिल्डर आपको हेल्प करता है आपकी website को और ज़्यादा सुंदर बनाने के लिए, जैसे कि एलिमेंटोर हो गया, और डीवी बिल्डर हो गया, ये सब यहाँ पे page builders है जो आपको आपकी website को ईजिली मैनेज करने में हेल्प करेगा। बट अगेन ये भी आपकी website पे थोड़ा लोड ऐड कर देता है। तो use page builders only when it is necessary. नहीं तो जो WordPress का डिफ़ॉल्ट पेज बिल्डर है ग्यूटनबर्ग, वो भी काफ़ी अच्छा है बेसिक चीज़ों के लिए, that is enough. Gutenberg use कर सकते हो, ग्यूटनबर्ग के ब्लॉक्स भी आते हैं, तो you can use a combination of that. Page builder पहले डिसाइड कर लेना before going on to any theme. अब आते हैं हम लोग हमारे best WordPress Themes के ऊपर। स्टार्टिंग में फ्री वाली मैं आपको बता देता हूँ, that is Kadence W P. इसका यहाँ पर आपको फ्री वर्जन मिल जाएगा। फ्री में काफ़ी फीचर लोडेड थीम है, टेम्पलेट्स मिल जाती है आपको, लेआउट ऑप्शंस काफ़ी अच्छे हैं and most importantly it is fast. For a free theme this is one of the perfect themes. इसीलिए मेरा जो एक ट्यूटोरियल बना हुआ है how to make a blog, मैंने रिसेंटली 2024 के लिए बनाया था, उसमें मैंने बताया कि केडेंस थीम को कैसे यूज़ करना है। Then e-commerce के लिए भी एक ट्यूटोरियल बनाया था, अराउंड एक घंटे का वो ट्यूटोरियल है e-commerce website के लिए, वहाँ भी मैंने बताया है केडेंस थीम को आपको कैसे यूज़ करना है। सो फ्री में अगर आपको किसी भी तरह की website बनानी हो, ब्लॉग हो, e-commerce हो, Kadence is the perfect option for you. एक और ऑप्शन मैं आपको दे देता हूँ, ब्लॉक्सी भी अच्छा ऑप्शन है, फ्री में दोनों ही अच्छे हैं। मुझे यहाँ पे केडेंस ज़्यादा पसंद है इसलिए मैं केडेंस को प्रेफर करता हूँ। You can also check out Blocksy for free. अब आते हैं paid themes के ऊपर। जो सबसे पहली थीम है वो है एस्ट्रा। काफ़ी टाइम से है, इसमें अपडेट्स रेगुलरली होते हैं एंड टीम काफ़ी अच्छी है, डेवलपमेंट अच्छा है। इसकी जो आपको प्राइसिंग रहेगी, इनका फ्री प्लान भी आता है बट फ्री प्लान काफ़ी लिमिटेड है, तो फ्री प्लान के लिए मैं बिल्कुल रिकमेंड नहीं करूँगा। लेकिन जो इनका प्रो प्लान है वो which is dollar thirty nine, अभी आपको किसी तरह का ऑफर दे रहे हैं, usually it is dollar fifty nine, dollar fifty nine का ही मिलता है। अभी यहाँ पर कुछ ऑफर चल रहा है, that's why this pricing, but जब तक ये वीडियो आएगा तब तक ये प्राइसिंग यहाँ से चली जाएगी। तो dollar fifty nine per year में आपको काफ़ी सारे इनके प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं। इसकी ज़रूरत नहीं है, एलिमेंटर और एड ऑन पेज बिल्डर इसकी स्टार्टिंग में रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी, इसकी भी नहीं रहेगी। This is the plan that you should go for. And वाला प्लान काफ़ी फीचर रिच है, हेडर फुटर्स मिल जाते हैं आपको, मेगा मेन्यू मिल जाता है, लेआउट्स इनके काफ़ी अच्छे हैं, वो कॉमर्स चाहिए, लर्न डैश चाहिए, page builders चाहिए, सबके लिए कंपैटिबल है। अपडेट्स इनके काफ़ी अच्छे आ रहे हैं, इनका कस्टमाइज़र काफ़ी अच्छा है, ईजी टू यूज़ है। ये एक ऐसी थीम है जिसको आप लोग मल्टीपल पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते हो। स्टार्टर टेम्पलेट्स भी यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है, हर कैटेगरी के लिए यहाँ पर आपको लगभग टेम्पलेट्स मिल जाती है। ई कॉम चाहिए आपको, आपके खुद के कोर्सेज बनाने हैं, website बनानी है, उसके लिए लर्न डैश के साथ इंटीग्रेट करना है, तो जैसे ही आप लोग यहाँ पे क्लिक करोगे डिटेल्स पे, आपको मिल जाएगा ये कौन से पेज बिल्डर के ऊपर अवेलेबल है। एलिमेंटोर के ऊपर है, this is I think Beaver या D V, and this is WordPress का ग्यूटनबर्ग। अगर आपको अपनी website पे अच्छे फीचर्स चाहिए without compromising on your speed, Astra एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। Also if you are using a page builder like Elementor, तभी भी एस्ट्रा बहुत अच्छा ऑप्शन बन जाता है। अगली जो थीम है वो है जनरेट प्रेस, जो कि काफ़ी पुरानी है लेकिन आज भी काफ़ी सॉलिड WordPress theme है। इसकी ईयरली प्राइसिंग डॉलर फिफ्टी नाइन है, सेम एज एस्ट्रा, दोनों की यहाँ पर सेम प्राइसिंग रहेगी for, for one year. Only difference is कि डॉलर फिफ्टी नाइन में यहाँ पे आपको फाइव हंड्रेड WordPress इंस्टॉलेशन मिल जाएंगे।
एस्ट्रा में it will be just one, अगर आपको और चाहिए तो you will need to pay approx dollar eighty nine for that. Now GeneratePress Astra जितनी फीचर रिच नहीं है, जो इसकी मेन स्ट्रेंथ है वो है इसका लाइट वेट और जो इसमें डेवलपर्स के लिए फंक्शनैलिटी इन्होंने ऐड करी है। काफ़ी लाइट वेट है, फास्ट है, कोड इसका क्लीन है, एसईओ ऑप्टिमाइज थीम है एंड डेवलपर्स को काफ़ी पसंद आती है। तो if you are looking to have a custom development in future, this is a good option. Template collection इनका अच्छा है, आपको लगभग 80 प्लस टेम्पलेट्स मिल जाती है। मेरी जो रिसेंट फेवरेट है वो है सर्च, एंड काफ़ी सही टेम्पलेट लगी है मुझे ये। It's a good decent template that you can use, that you can start with अगर आपको सिंपल सा ब्लॉग बनाना है, website बनानी है। एंड जो इनका सपोर्ट है, I think this is best. क्यों? क्योंकि इनका जो कम्युनिटी सपोर्ट है, जो फोरम्स है वहाँ पे कम्युनिटी रेगुलरली कंट्रीब्यूट करती है, यूजर्स इनके अच्छे हैं एंड ब्लॉग पे आपको ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे, यूट्यूब पे ट्यूटोरियल्स मिल जाएंगे। तो जो सपोर्ट है from the developers and from the community, it is unmatched. And जो भी आपकी क्वेरीज होती है डेवलपमेंट से related, for example you need a C S S code for your social shares button जो आपकी पोस्ट के ऊपर और नीचे आए, you will easily get that in GeneratePress forums और या फिर ब्लॉग पे सर्च करोगे आपको उसका सी एस एस कोड मिल जाएगा, प्लगइन्स यूज़ करने की रिक्वायरमेंट नहीं रहेगी। एंड इसीलिए भी यहाँ पर डेवलपर्स को काफ़ी पसंद आती है। इनफैक्ट जो मेरा ब्लॉग है Kripesh Adwani dot com, वहाँ पे मैंने जनरेट प्रेस और जनरेट ब्लॉग्स का ही यूज़ किया है। अब यहाँ पर मेरे पास आप लोगों के लिए एक एक्सक्लूसिव ऑफर है, आपको जनरेट प्रेस प्रीमियम फ्री में मिल सकता है अगर आप लोग मेरे नीचे दिए गए से होस्टिंग लोगे तो। अगर आप लोग होस्टिंगर, क्लाउडवेज या केमी क्लाउड, मैंने नीचे तीनों के लिंक्स दे दिए हैं, उस लिंक पे अगर आप लोग जाओगे, क्लिक करोगे और परचेस करोगे फ्रॉम अ न्यू अकाउंट, तो ये जनरेट प्रेस की थीम का प्रीमियम वर्जन आपको फ्री में मिल जाएगा। आपको सिर्फ अपना इनवॉइस मुझे मेल कर देना है, हमारी टीम को मेल कर देना है, team at the rate Kripesh Adwani dot com, और उस पर सब्जेक्ट आपको डालना है free WordPress theme 2024, ताकि इजीली आइडेंटिफाई हो जाए कि आप लोग इस वीडियो से आए हो and you are looking for GeneratePress premium theme for free. आपको यहाँ पर लाइसेंस मिल जाएगा, आपको सिर्फ ये इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। लिंक पे क्लिक करके परचेज कर लो, इनवॉइस भेज दो हमारी टीम को, वो वेरीफाई कर लेंगे। Within five days you will get access to this premium theme. And if you are using Cloudways, तो क्लाउडवेज में जब आप ऑथराइज करोगे डेट और टाइम, जिस भी टाइम पर आपने ऑथराइज किया है, जैसे थ्री डेज़ के बाद एक बार आपको ऑथराइज करना पड़ता है, तो जब भी आप लोग ऑथराइज करोगे वो डेट और टाइम टीम को मेल कर देना, वो क्रॉस वेरीफाई करके आपको एक्सेस यहाँ पर दे देंगे। अब यहाँ पर जो भी मैंने थीम सजेस्ट करी है वो सिर्फ मेरे एक्सपीरियंस पे नहीं, बहुत सारे लोगों के एक्सपीरियंस में अच्छी है। जैसे कि this is the theme distribution जो अभी ऑनलाइन चल रहा है, एंड यहाँ पर आप लोग देखोगे कि एस्ट्रा पे ऑलमोस्ट यहाँ पे 9000 website है अभी active out of 1 million, and जो इसका परसेंटेज है that is good, 0.9 percentage. GeneratePress is the next popular theme Astra के बाद। ये एलिमेंटर और E D these are mostly page builders, इसलिए यहाँ पे बता रहा है, बट एस्ट्रा मेन थीम है जनरेट प्रेस से। न्यूज़पेपर है, इसके ऊपर भी मैं भी आऊँगा।
But these two these two themes are always on top. और एक और यहाँ पे रिसर्च करी थी मोशन इन्वेस्ट ने एंड देख सकते हो कि एस्ट्रा, जनरेट प्रेस, केडेंस, ये जो तीन थीम्स मैंने आपको बताई है यहाँ पर भी टॉप है बिल्ट विथ में, और बहुत सारे यहाँ पर अलग अलग रैंकिंग फैक्टर्स मिल जाएंगे। तो आपको अंडर टेन ही इन तीनों थीम्स की रैंकिंग मिलेगी। तो बेसिकली जो मैंने थीम्स बताई है वो नई नहीं है, पुरानी है, लेकिन उस पर अपडेट्स होते रहते हैं और बहुत सारे लोग इसका यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। अब 2024 में एक नया टर्म भी आ रहा है, वो है Full Site Editing Themes का। ये रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया गया था WordPress 5.9 में। इसको FSE भी बोलते हैं, FSE full site editing themes. ये एक ब्लॉक बेस्ड थीम होती है एंड इसका जो मेन पर्पस होता है वो ये रहता है कि जो page builders है उसको रिप्लेस किया जाए। But full site editing is in future. अभी यहाँ पे बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें मिसिंग है। रेगुलरली यहाँ पे कुछ ना कुछ अपडेट्स हो रहे हैं, हर WordPress अपडेट में बहुत सारे यहाँ पर अपडेट्स आ जाते हैं। एंड अभी जो इसका लाइक यूजेज है वो काफ़ी डायनामिक है। मतलब अभी आप लोग इसको एक तरीके से यूज़ करोगे, आज से एक साल बाद इसी थीम को आप लोग अलग तरीके से यूज़ करोगे। And that is the reason मैं अभी इसको यहाँ पे रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ। डाउन द लाइन एक साल बाद मुझे लगता है कि ये काफ़ी पॉलिश्ड थीम हो जाएगी। And if you are starting in after like one और टू इयर्स विथ WordPress, तो शायद से मैक्सिमम लोग यहाँ पे ब्लॉक बेस्ड थीम को ही प्रेफर करेंगे, क्योंकि उसके एडवांटेज रहते हैं, सिक्योरिटी अच्छी रहती है, फास्ट रहती है और बहुत सारे यहाँ पे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिल जाते हैं, हेडर, फुटर, मतलब जिस तरीके से जो ब्लॉग आप लोग कस्टमाइज़ करना चाहते हो वो यहाँ पर ईजीली आप लोग कर पाओगे। अगर आप लोग अभी उसको यूज़ करना चाहते हो, टेस्ट आउट करना चाहते हो, तो WordPress के डिफॉल्ट थीम में आपको वो सेटिंग्स मिल जाएगी। और एक और थीम है जो कि एस्ट्रा की तरफ से ही आती है, which is known as Spectre one, इन्होंने लॉन्च करी थी रिसेंटली ही, वो भी एक ब्लॉक बेस्ड थीम ही है फॉर Full Site Editing. अगर आपको FSE theme चाहिए तो, और जो इसके भी टेम्पलेट्स है वो एस्ट्रा जितनी अच्छी नहीं है एंड फीचर्स भी थोड़े लिमिटेड ही मिलेंगे आपको, बट ट्राई करने के लिए FSE theme में जो बेस्ट मुझे लगी है at present this is the theme. और इसकी प्राइसिंग एस्ट्रा जैसे ही है, dollar fifty nine for a year. अब एक बोनस थीम भी बता देता हूँ, वो है न्यूज़पेपर। ये आपको मिल जाएगी एनवाटो एलिमेंट के ऊपर, काफ़ी पुरानी और एस्टैब्लिश थीम है। If you are into news website, news blog बनाना है तो you can try and test this theme. मेरे कुछ नोन कॉन्टैक्ट्स है जो न्यूज़पेपर थीम का यूज़ करते हैं, स्पेशली फॉर न्यूज़ वेबसाइट्स। अब टाइम आ गया है इस पूरे वीडियो को समाप्त करने का। फेवरेट थीम जो मेरी है वो है जनरेट प्रेस। मैं अपने ब्लॉग पे भी वो यूज़ कर रहा हूँ, जनरेट प्रेस और जनरेट ब्लॉग्स का combination. This is one of the best themes in my opinion. Light weight है और कस्टम डेवलपमेंट का भी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है। अगर आपको ईज ऑफ यूज़ चाहिए, थोड़े ज़्यादा फीचर्स चाहिए, तो एस्ट्रा काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। And if you are also planning on using a page builder तो भी एस्ट्रा काफ़ी सही ऑप्शन है। e-commerce के लिए चाहिए तो फ्री में तो केडेंस इज द बेस्ट, और page builder के साथ यूज़ करना है तो Astra, and without page builder also I think Astra will be a better option for WooCommerce. उसके साथ उसकी कंपैटिबिलिटी अच्छी है। एक और बात वू कॉमर्स में ये ध्यान रखनी है कि जब भी वू कॉमर्स अपडेट करता है तो WordPress theme को भी यहाँ पर अपडेट करना पड़ेगा उसके हिसाब से। अगर वो लोग नहीं कर रहे हैं तो बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट आ सकते हैं। तो एक ऐसी थीम देखनी पड़ती है हमें जो वू कॉमर्स के साथ अपने आप को भी अपडेट करते रहे, WordPress के साथ भी करे और वू कॉमर्स के साथ भी करे, क्योंकि दोनों को यहाँ पर उसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा अपनी थीम के अंदर।
And that's the reason I am preferring Astra here. एक और बात मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा, that is not WordPress, but अगर आपको ई कॉमर्स ही बनाना है तो मेरे हिसाब से शॉपिफाई इज़ द बेस्ट। कोई कंपटीशन नहीं है शॉपिफाई का ई कॉमर्स में। अगर आपका यहाँ पर खुद का स्टोर है, आप खुद उसकी मार्केटिंग वगैरह देख रहे हो, तो मेरे हिसाब से आपको वो कॉमर्स पे नहीं जाना चाहिए। Shopify is a way better option, वो आपका यहाँ पर काफ़ी टाइम बचाएगा और थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा लगेगा, but I think it is worth it and you should definitely try it out. मैं आपको एक ऑफ़र दे दूंगा नीचे, आप लोग जाके लिंक पे जाके एक्सेस कर सकते हो। तीन दिन का फ्री एक्सेस है और पहले महीने सिर्फ बीस रुपये लगेंगे। ये फ्री थीम भी मिलती है, डॉन करके होती है शॉपिफाई पे, वो जाके यूज़ करो। That is way better for e commerce in my opinion. और अगर आप लोग डेवलपर हो तो फिर WordPress पे जाओ। If you are not a developer, अगर आप लोग WordPress पे दिन रात काम नहीं करते हो, तो मेरे हिसाब से वो कॉमर्स के लिए और ऑनलाइन शॉपिंग स्टोर के लिए Shopify is a way better option. Ease of use काफ़ी है और मार्केटिंग और इंटीग्रेशन वगैरह सब आपको मिल जाते हैं शॉपिफाई में easily. Best WordPress themes for blogs, I think GeneratePress hands down. बहुत ज़्यादा शो ऑफ नहीं करते हैं, फास्ट है, ब्लॉग्स के लिए it is the perfect theme. अब एक चीज़ जो आपको यहाँ पर नहीं करनी है वो ये है कि गूगल पे जाके ये सर्च नहीं करना है best WordPress themes for restaurant, best WordPress themes for digital marketing agency, ऐसे नहीं करना है, क्योंकि अगर ऐसे सर्च करोगे तो बहुत सारी ऐसी थीम्स आ जाएंगी जिस पे सपोर्ट और अपडेट्स की काफ़ी प्रॉब्लम होगी। तो लॉन्ग टर्म में this is not a viable solution in my opinion. So I hope आपको क्लैरिटी यहाँ पे मिल गई होगी, और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर कर देना। एंड सॉरी बिकॉज यहाँ पर मेरी वॉइस आपको शायद से इतनी क्लियर नहीं आ रही होगी because I am suffering from a sinus problem right now, so I am sorry for that, but मेहनत के लिए लाइक और कमेंट तो कर ही सकते हो। That's the least that I can ask for. So thank you so much and I will see you guys in the next one. Goodbye.